तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए paras petrofils ltd का कंप्लीट शेयर एनालिसिस। जानेंगे हम इस video में इस कंपनी का कंप्लीट फंडामेंटल को और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पे निवेश करना चाहिए कि नहीं। और इस कंपनी के ऊपर खासकर वीडियो बनाने के लिए हमें दोस्तों सतीश जी ने कमेंट किया था। सो अगर आपका भी कोई कंफ्यूजन है इस कंपनी का फंडामेंटल रिलेटेड, कंपनी का चार्ट पैटर्न, कंपनी का बिजनेस मॉडल, कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट, इस तरह का अगर किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन है तो मैं आपका सभी कंफ्यूजन को इस वीडियो में क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। हम लोग इस कंपनी का सबसे पहले जो है फंडामेंटल को समझते हैं। तो मैं आपको लेके आ चुका हूँ स्क्रीनर डॉट इन पे। ये कंपनी जो है ये टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ का जो प्रोडक्ट रहता है, कपड़ा वगैरह रहता है, उसमें कंपनी जो है ट्रेडिंग करता है। तो मेन बिजनेस सोर्स है कंपनी का ट्रेडिंग। अभी इसका मार्केट कैप देख सकते हो 35.1 करोड़ कंपनी का मार्केट कैप है और करंट शेयर प्राइस एक रुपया पाँच पैसे पे कंपनी इस वक्त ट्रेडिंग कर रहा है। हाईएस्ट रहा कंपनी का इस साल में एक रुपया अस्सी पैसा। और अगर आप लोएस्ट प्राइस देखेंगे तो लगभग 75 पैसा कंपनी का लोएस्ट प्राइस रहा इस साल में। और यहाँ पे आप कंपनी का बुक वैल्यू देख सकते हो एक सौ तेरह, सॉरी प्राइस अर्निंग रेशियो का नंबर जो है यहाँ पे देख सकते हो आप, कंपनी का 113 प्राइस अर्निंग रेशियो का नंबर है। तो डेफिनेटली जो है प्राइस अर्निंग रेशियो का नंबर्स बढ़ चुका है यहाँ पे। इससे हमें कंपनी का वैल्यूएशन पता चल जाता है जो कि थोड़ा सा महंगा हो चुका है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। बाकी यहाँ पे बुक वैल्यू देखेंगे तो 62 पैसा कंपनी का बुक वैल्यू है। कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। One one point forty one percent return on capital employed और रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर जो है यहाँ पे प्लस में कंपनी का जो है इस वक्त है। तो बहुत बहुत ज़्यादा भी नंबर्स नहीं है यहाँ पे कि यहाँ पे हम लोग बहुत ज़्यादा अच्छा खासा पॉजिटिव मान लें। यहाँ पे थोड़ा सा मतलब नेगेटिव ही मान के चलिए क्योंकि नंबर्स बहुत कम है। बाकी फेस वैल्यू कंपनी का दोस्तों एक रुपये का, तो मोटा मोटी हमें कंपनी का फंडामेंटल देखने को मिल रहा है, बहुत अच्छा भी नहीं बहुत ख़राब भी नहीं। तो यहाँ पे कंपनी is almost debt free, तो हम ये मान के चल सकते हैं कि बहुत ज़्यादा, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा कर्जा नहीं है इस कंपनी के ऊपर किसी प्रकार का। बाकी आप यहाँ पे प्रोमोटर्स का होल्डिंग देख सकते हो, 39.3% का प्रोमोटर्स का होल्डिंग है जो कि ठीक ठाक माना जाता है। और यहाँ पे कंपनी का अगर आप ओवरऑल 3 साल के मुकाबले में रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर्स देखेंगे तो 3% के आसपास कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी का जो है नंबर्स। कंपनी का अगर आप यहाँ पे सेल्स का नंबर्स देखेंगे तो कंपनी को कुछ भी सेल नहीं हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो दस, दस लाख रुपए का कंपनी को जून 2023 के क्वार्टर में एक्सपेंस हुआ है और कंपनी का सेल हुआ है जीरो। तो लगातार जो है कंपनी को लॉस हो रहा है। कंपनी यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट में इस क्वार्टर में कंपनी को लॉस हुआ है 10 लाख का। पिछले क्वार्टर में 55 लाख का लॉस था, उससे दिसंबर 2022 के क्वार्टर में कंपनी 20 लाख रुपए लॉस पे था। तो फाइनली ओवरऑल जो है कंपनी लॉस पे है, ये चीज़ आपको दिमाग में रखना है। और यहाँ पे आप अदर्स इनकम देख सकते हो, कंपनी के पास जो मेन बिजनेस सोर्स है उसके अलावा भी कंपनी के पास इनकम है, जिसके कारण यहाँ पे जो है नेट प्रॉफिट में ओवरऑल कंपनी प्रॉफिट में आ जाता है सबको एडजस्ट करने के बाद। इस क्वार्टर में कंपनी जो है प्रॉफिट में है 21 लाख रुपया।
मार्च के क्वार्टर में प्रॉफिट में था 28 लाख, तो 21 लाख से 28 लाख पे कंपनी इस वक्त आ चुका है। तो यहाँ पे जो है थोड़ा सा नंबर्स नेगेटिव ही है। और बाकी यहाँ पे देख सकते हो ईयर ऑन ईयर कंपनी का नंबर्स इस क्वार्टर में कंपनी का एक्सपेंस हुआ है 90 लाख रुपए का और सेल हुआ है जीरो, एक रुपये का कंपनी को जो है इस क्वार्टर में प्रॉफिट नहीं हुआ है। और यहाँ पे कंपनी को ऑपरेटिंग प्रॉफिट में 90 लाख रुपए कंपनी इस साल में लॉस पे है। नेट प्रॉफिट देखेंगे तो नेट प्रॉफिट अदर्स इनकम के कारण कंपनी को जो है प्रॉफिट हुआ है यहाँ पे 31 लाख रुपए का, ठीक है। तो ईयर ऑन ईयर थोड़ा बहुत ठीक ठाक है, जिस तरह से हमें क्वार्टर एंड क्वार्टर देखने को मिलेगा मिला था उसी तरह से कंपनी का जो है हमें रिजल्ट देखने को मिला है। बहुत अच्छा नहीं है, बहुत ख़राब भी नहीं है, एवरेज है। ओवरऑल कंपनी अदर्स इनकम के कारण प्रॉफिट में ही है। बाकी मेन बिजनेस सोर्स में कंपनी को प्रॉफिट ना होने के कारण और यहाँ पे कंपनी का प्रॉफिट घटने के कारण यहाँ पे नंबर्स भी माइनस पे जा चुका है प्रॉफिट ग्रोथ का। कंपनी का सेल्स ग्रोथ यहाँ पे जीरो है दोस्तों, सी ए जी आर नेगेटिव है, रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर्स भी कुछ खास नहीं है। और यहाँ पे लाइबिलिटीज़ आप देख सकते हो 24.37 करोड़ के पास आस आसपास जो है लाइबिलिटीज़ और एसेट है कंपनी का। और यहाँ पे कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न देख देख सकते हो आप, 40 परसेंट के आसपास है, 60 परसेंट के आसपास प्रोमोटर्स का होल्डिंग है। तो ओवरऑल हम लोग एक पेनी स्टॉक्स का ही फंडामेंटल देख रहे हैं, ठीक है। बहुत अच्छा फंडामेंटल आपको पेनी स्टॉक्स में देखने को नहीं मिलता है, लगभग पेनी स्टॉक्स का फंडामेंटल इसी तरह रहता है, क्योंकि हम लोग जो देख रहे हैं कंपनी का फंडामेंटल उस तरह से कोई भी जो है फंडामेंटल देख के निवेश नहीं करता है पेनी स्टॉक्स में। पेनी स्टॉक्स में वो सिचुएशन देखता है, अगर उनको अच्छा लगा कंपनी का चार्ट पैटर्न और कंपनी का जो भी बिजनेस मॉडल तो वो फिर बिल्कुल निवेश कर देता है, क्योंकि पेनी स्टॉक्स में फंडामेंटल कम और चार्ट पैटर्न कंपनी का ज़्यादा मैटर करता है। तो चलिए अब लोग अभी हम लोग इस कंपनी का चार्ट पैटर्न को एनालाइज करते हैं। तो मैं आपको सॉरी मैं आपको लेके आ चुका हूँ कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न पे। यहाँ पे आप देख सकते हो max to max chart pattern में यहाँ पे लगा रखा हूँ, जो कि यहाँ पे 2000 दिखा देता हूँ आपको, 2022 दिसंबर 2022 से लेके अभी जो है अगस्त 2023 तक, मतलब यहाँ पे हमें एक साल का चार्ट पैटर्न दिख रहा है मैक्स टू मैक्स। तो इसके लिए लॉन्ग टर्म चार्ट पैटर्न देखने के लिए हम चलते हैं ग्रो पे। तो मैं आपको लेके आ चुका हूँ ग्रो पे। आप देख सकते हो फ्राइडे के दिन इस कंपनी ने पाँच परसेंट का अपर सर्किट दिया है। अगर आप वीकली चार्ट पैटर्न देखेंगे तो इस हफ्ते में कंपनी ने लगभग तेईस परसेंट का रिटर्न दिया है। लगातार अप ट्रेंड जारी है, एवरी डे फाइव परसेंट का सर्किट लग चुका है इस वक्त इस कंपनी में। सिक्स मंथ वन मंथ का चार्ट पैटर्न देख सकते हो आप यहाँ पे, सॉरी तो यहाँ पे एक महीने के चार्ट पैटर्न के मुताबिक इकतीस परसेंट कंपनी जो है रिटर्न दिया है। वन ईयर का अगर चार्ट पैटर्न देखा जाए तो मैं दिखा देता हूँ आपको, एक साल में कंपनी तीस परसेंट नेगेटिव रिटर्न पे है अभी भी। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको शॉर्टकट में बताना चाहूँगा कि अगर आप इस पे निवेश करना चाहते हैं तो यहाँ पे एक अच्छा मौका आ चुका है। एक्चुअली मौका आके जा चुका है, ऊपर कंपनी जो है निकल चुका है, तो यहाँ पे महंगे वैल्यूएशन हो जाएगा। थोड़ा सा आपको रिस्क को एनालाइज करने के बाद, रिस्क ठीक है। रिस्क को एनालाइज करने के बाद ही आपको निवेश करना है, क्योंकि धीरे धीरे इसका जो वैल्यूएशन है वो महंगा होता जा रहा है। मैक्स टू मैक्स फाइव ईयर का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो लगातार गिरावट पे ही है और इसी महीने में कंपनी जो है एक अप ट्रेंड दिया है। और अगर लॉन्ग टर्म देखेंगे तो कंपनी का 2002 तक का चार्ट पैटर्न है। यहाँ पे 22 पैसे से कंपनी लिस्टिंग हुआ था और ये जो है डेढ़ रुपया क्रॉस कर चुका था ऑलमोस्ट। डेढ़ का शेयर 2005 में जो है हाई बनाया था डेढ़ रुपये का। उसके बाद कंपनी 2012 तक जो है 20 पैसे पे आ चुका था। तो कंपनी इस तरह से इस वक्त ट्रेडिंग कर रहा है। अगर आप यहाँ पे हाई टू हाई देखेंगे तो कंपनी महंगे वैल्यूएशन पे आ चुका है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा निवेश करना रिस्क होता है, ये चीज़ आप अपनी दिमाग में रखिए, ठीक है। बाकी पेनी स्टॉक्स में दोस्तों मैं फिर से बता देता हूँ, यहाँ पे फंडामेंटल कम और लक और जो सिचुएशन है, समय है, सही समय ज़्यादा मैटर करता है। तो इस वक्त हम इस कंपनी को लेकर जो है शॉर्ट टर्म के लिए बुलिश है, लॉन्ग टर्म के लिए दोस्तों इस कंपनी पे बिल्कुल निवेश करने लायक फिलहाल है नहीं। और पेनी स्टॉक्स पे अगर आप निवेश करते हैं तो ही आप इस कंपनी पे निवेश कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी हमारा POINT OF VIEW। आपका आ, क्या POINT OF VIEW है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।